सहारा इंडिया परिवार और केंद्रीय सहकारिता मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा प्रताड़ित किए जा रहे सारे सहारा के जमाकर्ताओं को मेरा नमस्कार। जी हाँ, नवरात्र चालू हो गया है, इसलिए आपको नवरात्र की हार्दिक शुभकामनाएं। माता रानी करे कि आपका जो नवरात्र है वो अच्छी तरह से बीते, आप अपने परिवार के साथ प्रेम और सौहार्द के साथ नवरात्र मनाएं। अब क्या मैं आपको नवरात्र की हार्दिक बधाई दूं, क्योंकि हमारे सनातन धर्म में बहुत सारे त्योहार हैं और उन त्योहारों को मनाने के लिए आप जानते हैं कि हमें पैसे की आवश्यकता होती है। जी हाँ, कोई त्योहार ऐसे होते हैं जिनको मनाने के लिए हमें कम पैसे की आवश्यकता होती है, वहीं बहुत सारे त्योहार ऐसे भी हैं जहां हमें ज्यादा पैसे की आवश्यकता होती है। तो अब जो है नवरात्र से हमारे सारे त्योहार चालू हो जाएंगे। आप देखेंगे कि दशहरा के बाद आपको दीपावली, छठ जैसी बहुत बड़ी बड़ी त्योहार आपको देखने को मिलेंगे जहां पैसे की आवश्यकता ज्यादा होती है। ऐसे में बहुत सारे भारत के गरीब जनता है जो सहारा में अपना पैसा जमा किए थे, उनको कहीं ना कहीं एक आस था कि भारत सरकार अब उनके पैसे लौटाएगी, भले ही दस हजार लौटाए तो एक दो उनका त्योहार जो है वह इसमें निपट जाएगा। इसीलिए उन्होंने जाकर साइबर कैफे से या फिर वसुधा केंद्र से पाँच पाँच सौ रुपए देकर, हजार हजार रुपए देकर अपने सारे बॉन्ड को डिमांड करवाया। वो ये सोच रहे थे कि अब उनके खाते में पैसा आ जाएगा दस हजार रुपए, लेकिन आ क्या रहा है तो उनके मोबाइल पर आ रहा है डिफिशियंसीज का मैसेज। आज के इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि सीआरसीएस पोर्टल पर एक नया अपडेट जारी किया गया है, एक नया ऑप्शन जोड़ा गया है। जी हाँ, जिस सीआरसीएस पोर्टल से आप अपना आवेदन करते थे ऑनलाइन अपना पैसा लेने के लिए, उसी सीआरसीएस पोर्टल पर एक नया ऑप्शन जोड़ दिया गया है आधार सीडिंग प्रोसेस का। आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि ये ऑप्शन क्या है और ये क्यों जोड़ा गया है, इससे आपको क्या सहायता मिल सकती है। तो उस ऑप्शन पर बात करने से पहले आपको एक हम बात बता दें कि जिन लोगों के मोबाइल पर अगर जा रहा है मैसेज डिफिशियंसी का, वो थोड़ा सा भी चिंतित ना हो, क्योंकि ये उनकी गलती नहीं है। अगर आपकी गलती होती तो आप चिंतित होते तो हम मान सकते थे कि चलिए ठीक है, लेकिन ये आपकी गलती नहीं है। जो भी आपका डिफिशियंसी का मैसेज जा रहा है वह बिना माने मतलब का है, जिसका समस्या का समाधान आपके पास है ही नहीं। और जिस समस्या का समाधान आपके पास ना हो उसके बारे में चिंतित होना ये बेवकूफी का काम है। तो आप चिंतित ना हो, ये जो सीआरसीएस पोर्टल के द्वारा भेजा जा रहा है आपके डिफिशियंसी का मैसेज, ये बिना माने मतलब का है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, आप स्क्रीन पर देखिए। ये स्क्रीन पर आपको एक अकाउंट नंबर दिखाई दे रहा होगा, ये एक जमाकर्ता अपना अकाउंट नंबर डिमांड किए थे। अब आप सोचिए कि जिनके पास केवल एक अकाउंट है सहारा इंडिया का, तो जो तो श्योर है कि उनके पास एक ही मेंबरशिप नंबर होगा, लेकिन फिर भी इनको यह मैसेज भेजा जा रहा है कि आपके पास मल्टीपल मेंबरशिप नंबर है या आप वैलिड मेंबर नहीं है। तो आप ये सोच कर देखिए, ये मजाक ही ना है। जो वहां पर बैठे हुए हैं वेरीफाई करने के लिए सीआरसीएस पोर्टल पे, भले ही वो सहारा के ही कार्यकर्ता हो जो आपका वेरीफाई कर रहे हैं कि आपने सही सही डॉक्यूमेंट अपलोड किया है कि नहीं।
वो अंधे हैं। इसका मतलब यही ना हुआ कि वो अंधे हैं, आंख मूंद कर वो वेरीफाई कर रहे हैं। जिस जमाकर्ता के पास केवल एक मेंबरशिप नंबर है, जिस जमाकर्ता के पास केवल एक बॉन्ड है, उसके पास मल्टीपल मेंबरशिप नंबर कहां से आ जाएगा? यानी कि जो भी वहां पर वेरीफाई करने बैठे हैं, या तो वो अंधे हैं या वो फिर वो भांग गांजा दारू पीकर बैठे हुए हैं वेरीफाई करने के लिए। आप देखते होंगे कि आपके मोबाइल पर भारत सरकार या फिर आपके राज्य सरकार के द्वारा किसी त्योहार व्यवहार में एक ही मैसेज सारे के सारे मोबाइल पर जो भी जनता होती है सबके मोबाइल पर एक ही मैसेज फॉरवर्ड कर दिया जाता है। वैसा ही कुछ खेल सीआरसीएस पोर्टल भी कर रही है, सहारा इंडिया कर रही है, क्योंकि वो सारे जमाकर्ता के ऊपर एक ही डिफिशियंसीज का मैसेज जो है वो भेज रही है कि आपके पास मल्टीपल मेंबरशिप नंबर है, आप आप वैलिड मेंबर नहीं है, आपका मेंबरशिप का डिटेल हमारे सीआरसीएस के पास नहीं पहुंचा है। ये कॉमन मैसेज सबके मोबाइल पर भेज दिया जा रहा है और पिंड छुड़ा लिया जा रहा है। तो आप पैनिक ना हो, पूछने पर सीआरसीएस के अधिकारी या फिर सहारा के अधिकारी द्वारा यह बताया जा रहा है कि कुछ दिन में, पांच या सात दिन में ये सारे प्रॉब्लम ठीक हो जाएंगे। अपने आप जब साइट अपडेट होगा तो ये सारे प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएंगे ऑटोमेटिक। तो जब ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएंगे तो फिर ये प्रॉब्लम, ये डिफिशियंसी भेजने का मतलब क्या है? यानी कि आप परेशान कर रहे हैं सारे डिपॉजिटर को। इतने दिन से हम लोग प्रताड़ित हो रहे थे तो आप लोग का पेट नहीं भरा, आप फिर से अब एक नया चालू कर दिए हैं प्रोसेस सीआरसीएस पोर्टल का, ताकि हम लोग फिर से प्रताड़ित हो सकें। इतने दिन से हम भूल चुके थे, हम मान चुके थे कि चलो सहारा इंडिया भाग गया, हमारा पैसा डूब गया, लेकिन आप अमित शाह आते हैं और सीआरसीएस पोर्टल का लॉन्च कर देते हैं और हमें हसीन सपने दिखाते हैं कि अब हमारे पैसे मिलेंगे, और फिर से हम प्रताड़ित होना चालू हो गए। अभी तक पैसे के नाम पर एक रुपया नहीं आया, लेकिन हमको बार बार डिफिशियंसी का मैसेज भेजा जा रहा है कि हम बार बार जाएं साइबर कैफे पर, बार बार जाएं कॉमन सर्विस सेंटर पर और फिर से पाँच सौ रुपया फेंक कर आए और फिर से अपना हम सुधार करके आए। तो आइए अब बात कर लेते हैं कि जो सीआरसीएस पोर्टल पर एक नया ऑप्शन जोड़ा गया है आधार सीडिंग प्रोसेस का, उस आधार सीडिंग प्रोसेस का क्या मतलब है और उसमें क्या ऑप्शन जोड़ा गया है। तो आप जब सीआरसीएस पोर्टल पर जाकर और ऑप्शन देखेंगे तो उसमें एक नया ऑप्शन जोड़ दिया गया है आधार सीडिंग प्रोसेस का। इसका मतलब ये हुआ, पहले आपको मैं बता देता हूं, फिर हम लोग उसका पीडीएफ को डाउनलोड करके और पढ़ लेंगे कि क्या उसमें कहा जा रहा है। आधार सीडिंग प्रोसेस उन लोगों के लिए है जो अपना सीआरसीएस पोर्टल पर जब डिमांड कर रहे हैं अपना अकाउंट नंबर, तो जब उसमें बैंक का डिटेल जो उनका दिखा रहा है वो ऐसा अकाउंट दिखा रहा है जो उनका पहले ही बंद हो चुका है। जी हाँ, बहुत सारे लोगों का ऐसा भी है कि दो दो तीन तीन बैंक में अकाउंट है और जो पहले से बैंक बंद हो गया है, उनका अकाउंट उनका बंद हो गया है, उसी अकाउंट को सीआरसीएस पोर्टल पर दिखाया जा रहा है। तो उनको दिक्कतें आ रही हैं कि वो कैसे अपना डिमांड करें। तो उन्हीं के लिए यह एक पीडीएफ अपलोड किया गया है सीआरसीएस पोर्टल पर, ताकि वो इस पीडीएफ की मदद से अपना जो भी उनका बैंक अकाउंट अभी चालू है उसको वो सीआरसीएस पोर्टल पर अपलोड कर सकें।
एक बात ध्यान रखिए कि आप सीआरसीएस पोर्टल के माध्यम से ये नहीं सुधार सकते हैं, आपको जाना पड़ेगा अपने बैंक में ही। जिस बैंक में आपका खाता है, जो बैंक अभी चालू है, उसी बैंक में जाकर आपको ये सारे प्रोसेस करने होंगे जो इस पीडीएफ में बताया गया है, तभी आपका बैंक वो एक्टिव होगा और सीआरसीएस पोर्टल पर दिखाएगा। तो आइए पीडीएफ हम पढ़ लेते हैं कि पीडीएफ में क्या कहा गया है। और इस पीडीएफ में एक फॉर्म भी दिया गया है, जिस फॉर्म को भर के आप अपने संबंधित बैंक में जाएंगे जो आपका बैंक अकाउंट चालू है, और वहां आप जमा कर देंगे तो आपका जो भी बैंक अकाउंट है वह सीआरसीएस पोर्टल पर दिखाई रहेगा। तो आपको मैं फॉर्म बताऊंगा भी कि कैसे आप उसको फॉर्म को भरना है और आपको कैसे भर के वहां पे जमा करना है अपने बैंक में। तो आइए चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर और देख लेते हैं कि क्या वो पीडीएफ और उसमें क्या समझाया गया है कि आप कैसे अपना बैंक जो आपका दिक्कत आ रही है सीआरसीएस पोर्टल पर उसको आप सुधार सकते हैं। और आपसे एक रिक्वेस्ट होगा कि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। आप जब सीआरसीएस पोर्टल पर आइएगा तो आप देखिएगा कि यहाँ पे चौथे नंबर पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, आधार सीडिंग प्रक्रिया। आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपके मोबाइल में एक पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। उस पीडीएफ को आप जब ओपन कीजिएगा तो आपके सामने ऐसा एक पीडीएफ ओपन होगा। यही पीडीएफ जो है, इस पीडीएफ में बताया गया है कि कैसे आप अपना जो भी आपका अकाउंट अभी चालू है उसको आप एनपीसीआई मैपिंग कर सकते हैं, यानी कि आप उसको चालू कर सकते हैं ताकि आपका सीआरसीएस पोर्टल पर वो बैंक अकाउंट दिखाई दे। ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सबसे ऊपर लिखा गया है आधार सीडिंग प्रोसेस, कि आप किस प्रोसेस के माध्यम से अपना आधार को सीड करवा सकते हैं अपने बैंक के अकाउंट के साथ। ठीक है, तो यहाँ पे बहुत सारे प्रोसेस दिए गए हैं, सारे के सारे चूंकि इंग्लिश में दिए गए हैं। सीआरसीएस पोर्टल जानता है कि जो भी सहारा के डिपॉजिटर हैं वो सारे एमबीबीएस हैं, इसलिए वो जितने भी यहाँ पे देता है पीडीएफ वो सारे इंग्लिश में देता है। ठीक है, तो आइए आपको हम समझा देते हैं। चूंकि यहाँ पे आप दो तीन पेज का ये पीडीएफ जो लिखा गया है, इसका मतलब यही होता है, मैं आपको मोटा मोटे तौर पर समझा दूं कि इसका मतलब यही है कि आप कैसे अपना आधार को अपने बैंक अकाउंट से सीड करवा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे वही सारे प्रोसेस दिए गए हैं कि आपको फॉर्म भरना है, फॉर्म ले जाकर आपको बैंक में जमा करना है और बैंक का जिम्मेदारी क्या होता है, ये सारे यहाँ पे प्रोसेस बताए गए हैं। तो इतना सारा हम पढ़ेंगे तो बहुत हमको लंबा हो जाएगा वीडियो, इसलिए हम आते हैं सीधे अपने पॉइंट पर। आप सबसे नीचे आइएगा तो आपको एक नीचे फॉर्म दिखाई देगा। यही वो फॉर्म है जो आपको फॉर्म भर के अपने बैंक में ले जाना है। आइए आपको हम बता देते हैं कि इस फॉर्म को आप कैसे भरेंगे और अपने बैंक में ले जाकर आप जमा करेंगे। तो आप सबसे ऊपर देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है the manager, the branch manager. आपको यहाँ पे ब्रांच का अपना एड्रेस लिख देना है। फिर नीचे आपको अपने बैंक का नाम लिख देना है। जैसे आपका पंजाब नेशनल बैंक होगा तो यहाँ पे लिख देना है पंजाब नेशनल बैंक। ठीक है, फिर यहाँ पे आपको देखेंगे दाहिने साइड में ऊपर, तो यहाँ पे डेट आपको लिख देना है किस डेट में आप जाकर अपना ये फॉर्म जमा कर रहे हैं। फिर आप नीचे आइएगा तो डियर सर, अकाउंट नंबर, यहाँ पे आपको अपने बैंक का अकाउंट नंबर लिख देना है, ठीक है। इन अकाउंट नेम, यहाँ पे आपको अपना नाम लिख देना है कि आपका बैंक में क्या नाम है, ठीक है। फिर आप यहाँ पे नीचे आइएगा तो I am maintaining a bank account number, यहाँ पे फिर से आपको अपने बैंक का अकाउंट नंबर लिख देना है। फिर यहाँ पे नीचे आप देखिएगा तो यहाँ पे सिग्नेचर थंब इंप्रेशन है, यहाँ पे आपको यहाँ पे ऊपर अपना सिग्नेचर कर देना है। अब जब आप नीचे आइएगा तो नीचे आप देखिएगा कि यहाँ पे बहुत सारे फिल इन द ब्लैंक से भरने के लिए यहाँ पे आप देख लीजिएगा सबसे ऊपर I wish to seed my bank account number, यहाँ पे आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर लिख देना है, ठीक है। फिर दूसरे पॉइंट में जब आइएगा तो I already have an account with, अगर आपका कोई और बैंक में भी अगर अकाउंट नंबर है, आपने खोला हुआ है खाता अपना, तो आपको यहाँ पे उसका डिटेल भर देना है। यहाँ पे अपना बैंक का नाम लिख देना है। कोई दूसरे बैंक में अगर आपका अकाउंट है, मान लीजिए पीएनबी के साथ साथ आपका अगर एसबीआई में अकाउंट है तो आपको यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया लिख देना है और वहाँ का आईआईएन नंबर यहाँ पर आपको लिख देना है। फिर वो वैसे ही अगर आपके पास कोई और बैंक का अकाउंट है तो आप यहाँ पे और तीसरे पॉइंट में भी भर सकते हैं। यहाँ पे बैंक का नेम और कुछ डाल सकते हैं जो आपका तीसरा बैंक अकाउंट होगा, और यहाँ पे उसका आईएन नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। बस इतना करना है आपको। इतना करने के बाद आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे आप देखिएगा कि आपका सिग्नेचर है, यहाँ भी आपको ऊपर यहाँ पे सिग्नेचर या आप अंगूठा लगाते हैं तो अंगूठा लगा दीजिएगा। फिर नीचे आपको यहाँ पे अपना नाम, नाम लिख देना है, यहाँ पे मोबाइल नंबर लिख देना है, फिर यहाँ पे अपना ईमेल आईडी है तो ईमेल लिख दीजिएगा, और यहाँ पे आपको अपना एक आधार का कॉपी लगा देना है, यानी कि आधार का जीरोक्स करा के आपको लगा देना है और अपने बैंक में आपको चुपचाप जमा कर देना है। और यहाँ भी आपको देखिएगा सिग्नेचर थंब इंप्रेशन है यहाँ पे नीचे, तो यहाँ भी आपको अपना एक ऊपर सिग्नेचर या फिर थंब लगा देना है और आपका काम खत्म। अपने बैंक में आप जमा कर दीजिएगा, आपका जो अकाउंट है वो आपके आधार से सीड हो जाएगा, यानी कि एनपीसीआई पर आपका मैपिंग हो जाएगा। और अब जब आप 24 घंटे बाद आप देखेंगे सीआरसीएस पोर्टल पर लॉगिन करके, तो आपका जो अभी अकाउंट जो अभी चालू है वही आपका दिखाने लगेगा सीआरसीएस पोर्टल पे। यही सारा प्रोसेस है, आप अपने बैंक अकाउंट को आप सीआरसीएस पोर्टल पर फीड करवा सकते हैं अपने बैंक में जाकर।